कि क्या करना है तो आज का हमारा जो टॉपिक है मैं थोड़ी से यह है हम चर्चा करेंगे और करेंगे और उस पे तो थोड़ा पूरे मार्क लाना है इसलिए हम थोड़े स्पेवल तरीके से उसको पढ़ेंगे तो हमारे पास पिक्चर होता है चित्र होता है जब हमें कौस्चन आंसर देना होता है तो केरल, raise your hand, क्या करेंगे हम पहले, हमारे पास question आ गया, picture composition, हम क्या करेंगे, raise your hand, yes, देखेंगे, मतलब यदि हम अपनी भासा में कहें, तो हम कहेंगे observation, क्या करेंगे, observation, प्रबिशान, as a member of group B, first of all, I want to explain what is picture composition, picture composition, create, food involves to create a story, or a story, descriptions, like here is a picture of nature, description about it, a story about it, or we can say, an essay on given picture, whatever we give to the students, they will observe it and write about it. After that, I want to, we bought, through this picture composition, we can, yeah, जी, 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 पिक्चर कंपोजिशन के द्वारा हम लेखन कोशल, तार्किक शक्ती एक बच्चे का, है न, और सोच, उसके लिखने का कोशल को बढ़ा सकते हैं, है न, ये सारी चीजें वो बच्चा सीख सकता है, और इसमे, as you are seeing here, किस चीजे का है पिक्चर ये जीजे, वो बच्चेंदें, अजीजे, आपकल कोशल कि बच्चर ये, जायए, और स्क्रापकल कोशल कि प्च्चर एक बच्चर ये, जायए, अजुगत लेरे, जायए, जायए जायए, जायए, मुझगते नेजे, ये, स्क्रा जाओ जैसे चित्र भी लग रहा है कुछ बच्चे भी हैं कुछ घर बना है बच्चा भी है तो हम जिसको जो मन करें वो हैडिंग दे सकता और देकर इसका इसके वह टाइटल हो जाएगा बच्चे का उसके बाद फिर हमारी प्रीति गुप्ता मेडम आ रही है वो इसी क्रम को आगे कैसे बढ़ाना है बच्चा बच्चे से हमें किस तरह से इसके आगे का प्रीएशन हाँ टो दे राइट बेवल तु राइट अबाट अपिच्चर उसके कुछ इजी टिप्स मैं बताएंगी प्रीज पीज पीटि गुपता मैं बच्च्चा बॉड़निंग इस्टू दो दोड़ेंगे तो मैं आप लोगों से बन वाइवन पूछूंगी तो आप उसमें से कुछ बट्स बताएंगे और अब उनको पहले अरेंज करके लिख लेंगे आफ्टर देट उनके पन जो वाट्स है जो कुछ भी उसमें अबजेक्स है वो क्या एक्टिविटी कर रहे वह आपको नेक्स में समया ऑई है तो पक्चर देख रहे है ओट्र मैं आप बताएंगे सबसे पहले आप क्या और ये देख रहे हैं आप बताएंगे ट्री या ट्ू ट्रीष डिख सकते है नौऀँ ओनेख हो नेक्सलिए words or huts good girl son very good next stones grass river sky it अब लोगो ने देखा इसमें से आपने कितने अब्जेक्स में का लिए 10 यदि हम हर अब्जेक्ट से एक एक सेंटेंस बनाएंगे तो कितने सेंटेंस हो जाएंगे अपने पास आप लोग शुरू से इसको देख रहे हैं जानते थे जानते थे ना तो यह चीज आपको पता होगो कि जो हम देखते जो विजुलाइज करते वह जादे स्टॉंग होता है अब नहीं जाएंगे ना तो जो चीज आपने यह देखी है यह नेचर ने दिया हम वर्त से लेके डैथ तक नेचर से ही जुड़े रहते हैं तो आप चाहे वह बच्छा चोटा हो या बढ़ा हो पास साल का या पंदरा साल का नेचर एब्रिवेए हैं ना हर कहीं है चाहे व इसलिएit रेता या ऐव खीम अनुद्वेर आप्व हैं यह तो बहुत चीजहिक्शन और फॉल्ब एचिज़ए अ गाउन ही यह सेर में होता है अर न? इंडिया में होता है यह भूरों सेरौ!!! तो हर कही है अन्- यतिख सब्सक्राइब और सन, का एक्शिन क्या है? राइस किछना, क्या है सन क्या होता है। रइवर रिवर हम किसको कहते है उसमें क्या रहता है पानी होता है पानी के पानी का पूँ कोई कलर होता है तो जो river है नदी नदी क्या करती है दोड़ती है रोती है हसती है क्या करती है river is flowing क्या करती है river बताईए कैसे करती river is flowing right and after that words पक्षी सुरू से हमने तोता मैना चड़िया और भी कहां नहीं सुनिये सुनिये ना तो words जो है वो भी एक बच्चा आराम से देख के समझ सकता है कि यह पक्षी है चाहे वो 5 साल का हो या फिर वो 15 साल का तो words का काम क्या रहता है हसना गाना रोना words क्या करता है words are flying क्या करते हैं flying है ना तो words fly करते हैं अब next day है है एक और है sun हो गया words हो गया okay ठीकी तो हम देख पा रहे है कि कुछ object कैसे है sky sky कोई ऐसा object नहीं है जिसको हम मतलब चलता सिरता देख पा है yeah okay so stand always stay up okay okay girls girls can girls every action कर सकती है girls yeah children just come to her हम क्या नहीं कर सकते है आप कौन हो girl or boy girl ना क्या क्या कर सकते हैं every action रहना हसना देखना सुनना तो या फिर playing हम healthy कि इस पुच्चर के बारे में कैसे हम पिच्चर का पूजीशन कर पाएं तेंक यू जब लगा है जी गोड आप अनून ओल आफ यू हमने इस पिक्चर को देखा इस पिक्चर से आपको समझ में आ रहा है कि ये पिक्चर में जो हमने एक्टिविटी भी देखी और ऑब्जेक्स भी देखी ऑब्जेक्स जैसा की मेडम ने बताया इसमें ट्रीज हैं ह तो अब्जेक्ट और एक्टिविटी के आधार पर हम इसको कमपोच करेंगे मतलब इसको हम सेंटेंस एच पुटप करेंगे इसमें तो हम इसको बनागे सबसे परले यह देखेंगे यह क्या है तो दिस इस ब्रेज ब्यूटिफुल सीमरी और इसका टाइटिल भी देंगे इस ब्यूटिफुल सीमरी फिर और सम्बर्स अर फ्लाइंग देखेंगे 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 देखो बच्चों यह चित्र दिख रहा है क्या किते लोगों को नहीं दिख रहा है तो अब जो सब्दें अभी लिखे हुए है यह उन बच्चों के लिए जो एबरेश से उपर होते हैं जिनको एंगलिस आती है जो मेनिंग समझते हैं वर्व या जो भी समझना है लेकिन हमें ऐसे बच्चों को पढ़ाना है जो की सही तरह से हिंदी भी नहीं पढ़ाती है अब आप उनको पिच्चर देखके सेंटेंस लिखा रहे हैं तो यह थोड़ा सा मुश्किल होगा तो हमें पिच्चर पे सबसे पहले तीन दिन चार दिन पाथ दिन आर्दस जितना पिच्चे पे हिंदी वाक लिख वाई है तीन सब्द चार सब्द यह पक्षी हैं दो पेड़ हैं गाउं का चित्र है नदी बहर ही है अगर हम ऐसे छोटे छोटे सेंटेंस उनको हिंदी में विवस्तित लिखना सिखा देते हैं तो फिर इंगलिस में इस तरह के एक एक दो और थूड़े से सब्द और सेंटेंस को किस तरह लिखना है वो समझाएंगे तो बच्चा आराम से पिच्चर देखके सेंटेंस लिख सकता है और डारेक्ट अगर पिच्चर देखके आप बच्चों को इनको साच करने को बूलेंगे तो हमें से इंसेक्च्चन साही देखके स्याँ मी कुस्टे देखके फिया है लिख सामीड दीखिये देगे सभी आपको अभी हमें पिक्चल कमपोजिशन लब जो चित्र हमें दिया गया है उस पर हमें सेंटेंज बनाना है इस्टोरी बनाना है तो यह जो सामने चित्र दिया गया है क्या इसमें से कुछ हमें अपने आसपा दिखाई दे रहा है क्या अपने बाहर देखिए यहां से दिख रहा है हाँ पेर देख रहा है और इसके प्रिक जितों के हमें यहीं से देख रहा है इसके अलावा भी हमने इसमें से जो भी चित्र है कुछ पहले देखा है कदी देखा है तो बताईए बाडस देखे हैं और देखा है हाँ देखे हैं अब बाड़ यह है कि अभी हम ब्योहार में इनको हिंडी में इस्तिमाल करते हैं तो हमें इनका इंग्लिस में मालूम है जेसे जो प्रेड प्रेड देखा पेड़ को इंग्लेस में क्या बोलते हैं ट्री है ना पक्षी हो गाए पक्षी के लिए पक्षी को प्रेड परता है यह इस पैलिंग यह आई आई क्या आप तरीका होता रहा है तो भी आई आई प्रिस करें चलिए अब आगे देखते हैं कि जो भी हमने जो यहां पर देखा है इससे संब्द कुछ गर्दी की दी इसके बारे में कुछ देगी है जैसे पेड़ है पेड़ क्या होते हैं उगते हैं बढ़ते हैं है ना तो उसके बारे में हम हिंदी में क्या बोल सकते हैं वह देख रहे हैं है ना या पेड़ रहे है या बढ़ रहे है उसके लिए फ़र हम इंग्लेस में बताएंगे बढ़ने के लिए या उगने के लिए का अब बख्षी क्या गर्रोगा है तो यह क्या है जुसों यह लोगाए तो को नहीं था जादा रहिंगा थिसम नियान वे का सरह सबीको ने तू झाल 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 झाल